अस्वालेकूम फ्रेंट्स वेलकम टू माय चैनल शवनूर ली और आज फिर हाजिर हूँ आपके पास एक और कबार से जुगार लेकर लेकिन आपको ये जुगार गार्डन में ब्यूटी बढ़ाने के लिए बहुत हेल्प करेगी बहुत सारे काम होते हैं और गार्डनिंग का शौक भी है तो ये शौक पूरा करने के लिए मैं कुछ टुकडों में काम करती हूँ कभी मैंने ये बॉटल काटी और कुछ इस तरह से छोड़ दिया कटिंग्स लगा दी जब तक जड़े आ जाएंगी और कभी इस तरह से एक बॉटल पाए और थोड़ा सा आइडिया लगाया किसको किस तरह से सजा सकते हैं और बस उसका ढखन काट के उसको दे दिया फूल का लुक तो जो फूल कट चुका है उसको हम कलर करेंगे और अब थोड़ा सा काम इसके साथ करेंगे इसको भी कलर कर देंगे और कटिंग तो सूखने के बाद ही कर सकते हैं तो अभी हम बनाते हैं दूसरा वाला पिलांटर इसको भी पेंट कर देंगे जिस तरह से आप उस बॉटल को देख रहे हैं एक हिस्सा जुड़ा रहता है बॉटल के साथ ही और उपर इसमें कुछ कट के निशान होते हैं उन्ही निशानों की हेल्प से बस हम फूल की कटिंग कर लेंगे इसमें सीजर की हेल्प से प्लास्टिकी बॉटल इजली कट हो जाती है इस बॉटल में आप देख रहे हैं कुछ कटिंग्स लगी हैं और उसमें जड़े आ चुकी हैं इसमें भी हम कटिंग्स ही रखेंगे और बात में चाहें तो आप उसको प्लांटर बना सकते हैं उसमें पौधर लगाने के बाद आप ड्रेनेज होल बना लीजिएगा मिट्टी भर दीजिएगा तो हमारे पास दो कलर मौजूद है और भी बॉटल हमने कलर की हुई हैं तो इसी से हम कलर कर लेते हैं ग्रीन ब्लू और रेड ये कलर कॉमिनेशन बहुत खुशूरत लगता है तो हमने दोनों मौटल्स को ब्लू कलर का नीचे का पोर्शन कर दिया है और इसको थोड़ी देर सुखा लेंगे जब ये थोड़ा सा सूख जाएगा तब इस फ्लावर को हम रेड कलर में कर देंगे क्यूंकि ग्रीन ब्लू और रेड का कॉमिनेशन बहुत खुशूरत लगता है जब इस में कटिंग लगी होगी तो ये फूल भी खिला होगा पत्तों के बीच में ऐसा ही कुछ आप आगे देखने वाले हैं तो कलर का काम खतम करते हैं इसको भी कलर करके छोड़ देते हैं मैंने कलर्स लगा दिये हैं यहाँ पर फूल भी खिल चुका है और इस डेकोरेटिव पीस को आप विंडो के पास रख सकते हैं जहां आप सेमी शेड में कटिंग लगाने वाले हैं तो यह बहुत खुशूरत लगेगा डेकोरेटिव पीस भी लगेगा लेकिन मैंने इसको अपने टेरिस गार्डन की खुशूरती बढ़ाने के लिए बनाया है कटिंग की कटिंग रेडी हो जाती है और आपका टेरिस गार्डन बहुत ब्यूटिफुल लगता है तो मैं इसमें भार देती हूँ पानी लगा देती हूँ सिंगोनियम की कटिंग क्यूंकि वो लीफ क्रीन होती है और प्रावरस में रेड है और प्लांटर हमारा है ब्लू तो खुशूरत तो लगना ही है तो हम लेंगे इसमें से कुछ सिंगोनियम की कटिंग सिंगोनियम को आप चला सकते हैं रूम के अंदर इंडोर आउडोर और पानी में भी मिटी में भी इसलिए मैंने सिंगोनियम को तो हम लगा देंगे इसमें कटिंग्स सिंगोनियम की इसमें एरियल रूट्स आती हैं और यह बहुत खुबसूरत लगेगा उन प्लांट के नीचे जहां पर बड़े प्लांट लगे हैं उसी की च्छाओं में यह ग्रोध करता रहेगा और इसके साथ ही हमारा फर्ज है आप से रिक्वेस्ट करना कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एक लाइक कीजिए शेर एंड कमेंड कीजिए और आपकी मर्जी है और खुशी है हमारी रिक्वेस्ट को एकसेप्ट करना तो मुझे पूरी उम्मीद है कि आप एक लाइक जरूर करेंगे फिर मिलेंगे इंशालला नेक्स्ट वीडियो में आला हाफिज